Hello friends, welcome to SSC crackers और इस चैनल पे फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। बहुत सारे स्टूडेंट्स का पूछना था कि सर CGL एंड CHSL 2021 का नोटिफिकेशन जो है वो कब तक आएगा। तो इस वीडियो में मैं आपके साथ एक्सपेक्टेड मंथ डिस्कस करने वाला हूं कि कब तक जो है आपका नोटिफिकेशन आएगा CGL एंड CHSL का। तो बहुत ही ध्यान से देखना है। सबसे पहले तो कुछ डाटा है जो कि SSC के ऑफिशियल वेबसाइट पे ऑलरेडी अपलोडेड है। आप अच्छे से जानते हैं कि CHSL में जो है टीयर वन एंड टीयर टू, उसके बाद टाइपिंग टेस्ट होता है। तो आप जानते हैं कि 2020 का जो टीयर वन का एग्ज़ाम है वो अच्छे तरीके से समाप्त हो चुका है, ठीक है। नाइन्थ अगस्त को लास्ट एग्ज़ाम था CHSL 2020 का। इस एग्ज़ाम के बाद जो है टीयर टू का जो एग्ज़ाम होना है वो कब है, इसका डेट आ चुका है नाइन्थ जनवरी 2022 को, यानी कि नाइन्थ जनवरी 2022 को जो है टीयर टू का एग्ज़ाम समाप्त हो जाएगा। उसके बाद स्किल टेस्ट का एग्ज़ाम होगा और उसके बाद फिर आपका फाइनल मेरिट लिस्ट आएगा। यानी कि देखा जाए तो CHSL 2020 का जो काम है वो आपका नाइन जनवरी 2020 को ही अच्छे से समाप्त हो जाने वाला है। नेक्स्ट बात करें CGL, CGL में भी टीयर वन होता है, टीयर टू होता है, टीयर थ्री होता है, टीयर फोर भी होता है, उसके बाद फाइनल मेरिट लिस्ट आता है। तो 2020 का भी जो एग्ज़ाम है वो आपका 24 अगस्त 2021 को हो चुका है एग्ज़ाम अच्छे तरीके से। उसके बाद जो टीयर टू का एग्ज़ाम, एग्ज़ाम होना था वो आपका जनवरी 2022 को होगा, ठीक है। जनवरी 2022 में भी टीयर टू का एग्ज़ाम समाप्त हो जाएगा। उसके बाद टीयर थ्री होगा जो कि फरवरी में है। उसके बाद जो जो मेन मेन एग्ज़ाम है वो आपका फरवरी तक समाप्त हो जाएगा। मल्टीटास्किंग की बात करें, इसका भी टीयर वन का एग्ज़ाम समाप्त हो चुका है अक्टूबर में। टीयर टू का जो एग्ज़ाम है उसका भी डेट आना बाकी है। जीडी की बात करें, जीडी की भी जो एग्ज़ाम है वो सिक्स दिन नवंबर से लेकर फिफ्टीन दिसंबर 2021 तक एग्ज़ाम चलेगा। उसके बाद ये भी जो एग्ज़ाम है इसका भी समाप्त हो जाएगा एग्ज़ाम। उसके बाद पीईटी एंड पीएसटी का डेट अभी अनाउंस करना बाकी है। एक और मेन एग्ज़ाम है SSC selection post phase nine का, जो कि आपका सेकेंड फरवरी से लेकर टेन फरवरी 2022 को एग्ज़ाम होना है। ये भी एग्ज़ाम समाप्त हो जाएगा। यानी कि SSC के जो मेन मेन एग्ज़ाम है CGL, CHSL, MTS, GD, ठीक है, सीपीओ, ये सब जो एग्ज़ाम है जनवरी से लेकर फरवरी तक में सारे एग्ज़ाम समाप्त हो जाएंगे। उसके बाद जो है बहुत सारे सेंटर भी खाली हो जाएंगे एग्ज़ाम करवाने के लिए। तो अब जो है हम लोग देखेंगे कि ये सब डाटा को देखने के बाद जो है एक्सपेक्टेड मंथ कौन सा हो सकता है नोटिफिकेशन के लिए, ठीक है। सबसे पहले बात करेंगे CHSL के बारे में। तो देखिए CHSL का जैसा मैंने आपको बताया, CHSL का जो एग्ज़ाम टीयर टू का है वो जनवरी में ही समाप्त हो जाएगा। उसके बाद 2021 के एग्ज़ाम के लिए जो है बहुत जल्दी आपका एग्ज़ाम वो भी होगा, ठीक है।
तो यहाँ देखिए expected months की जहाँ तक बात रहे तो नोटिफिकेशन आपका जो है दिसंबर में आ जाएगा। मेरे अकॉर्डिंग दिसंबर में जो है नोटिफिकेशन आएगा और जो डेट होगा ऑनलाइन एप्लीकेशन भरने का वो आपका 20 दिसंबर से लेकर 20 जनवरी के बीच में रहने वाला है, ठीक है। और नोटिफिकेशन के 3-4 महीने के बाद एग्ज़ाम होता है, ये आप भी जानते हैं। तो 20 जनवरी, 20 दिसंबर से लेकर 20 जनवरी 2022 तक जो है ये आपका ऑनलाइन एप्लीकेशन भरा जाएगा। और जहाँ तक बात रही एग्ज़ाम की, तो जो कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम होता है वो आपका होगा कब, उसके 3 महीना 4 महीना के बाद, यानी कि अप्रैल में। तो मेरे अकॉर्डिंग जो है CHSL 2021 का जो एग्ज़ाम होगा टीयर 1 का, वो आपका अप्रैल में ही होगा। वैसे तो मैंने यहाँ डेट दिया है 10 अप्रैल से लेकर 30 अप्रैल के बीच में कभी भी हो सकता है, बट फिर भी मैं आपको बोलूँगा कि आपका जनवरी में तो एग्ज़ाम ये तो होना ही नहीं है, फरवरी मार्च के बाद ही जो है यानी कि अप्रैल में माहौल बनेगा CHSL के एग्ज़ाम का, ठीक है। तो आप अभी से अगर तैयारी करना स्टार्ट कर दिए हैं और अगर आप करना चाहते हैं तो आराम से आपके पास टाइम होगा दिसंबर का, जनवरी का, फरवरी का, मार्च का, यानी कि 4 महीना का आपके पास अच्छा खासा टाइम होगा। इसमें आप जीरो से हीरो तक का तैयारी कर सकते हैं। आप वहीं बात करें कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल एग्जामिनेशन 2021 का, तो 2021 का जो एग्ज़ाम जो आपका होने वाला है CGL का, जिसका डेट जो है वो आपका जनवरी तक आएगा। और फॉर्म भरने की जहाँ तक बात रही वो आपका जनवरी, पूरा जनवरी आप ले सकते हैं। वैसे मैंने यहाँ पर 10 जनवरी 2022 से लेकर 31 जनवरी 2022 तक का डेट दिया है, तो आप कुछ ऐसा ही समझिए कि इसी टाइम पे आपका फॉर्म एप्लीकेशन भरा जाएगा। और जहाँ तक बात रही कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन की टीयर 1 की, तो वो आपका CHSL के बाद यानी कि मई में एग्ज़ाम होगा। अप्रैल का टाइम होगा आपका CHSL का और मई का जो टाइम होगा ये होगा आपका CGL का। तो CGL वाले के लिए पूरा पूरी 5 महीने का टाइम होगा अच्छे से प्रिपरेशन करने का, ठीक है। क्योंकि अगर आप ये सोच रहे होंगे कि एग्ज़ाम बहुत डिले होगा, ठीक है, ठीक है, CET के थ्रू एग्ज़ाम होगा, तो वो सब अभी होने वाला है नहीं। अभी 2021 तक का जो एग्ज़ाम है वो आपका SSC ही कंडक्ट कराएगा। 2022 से जो है ये आपका CET के थ्रू एग्ज़ाम होगा, लेकिन 2021 तक का जो एग्ज़ाम है ये आपका SSC ही कंडक्ट कराएगा, क्योंकि CET को आने में अभी टाइम है, ठीक है। तो आपके पास ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी होगा कि इस बार आप SSC के थ्रू CGL एंड CHSL का जो एग्ज़ाम है वो आप दे सकते हैं, समझ गए। तो जो भी स्टूडेंट्स नेक्स्ट एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं CGL और CHSL का, उन सब के लिए मेरे पास एक सजेशन है कि आपके पास 4 से 5 महीने का टाइम है अपने आप को फुल्ली प्रिपेयर्ड करने का, ठीक है। तो CHSL का एग्ज़ाम अप्रैल में होने का संभावना है और मई में जो है आपका CGL का एग्ज़ाम होने का संभावना है। आप इन सभी चीज़ों से कितना इत्तेफाक रखते हैं, कमेंट करके बताइएगा आपको क्या लगता है, आपके, आपका भी कुछ सजेशन होगा, आपको क्या लगता है कि एग्ज़ाम कब तक होगा। बट जहाँ तक मैं मेरी बात करें तो मुझे तो लगता है अप्रैल में आपका CHSL और मई में आपका CGL का एग्ज़ाम होगा। ठीक है, ये वीडियो बनाने का मेन पर्पस ये था ताकि आपको एक बूस्टअप मिले, कॉन्फिडेंस मिले कि हाँ एग्ज़ाम कब आपका होने की संभावना है। ठीक है, और CGL CHSL के रिगार्डिंग बहुत सारे स्ट्रेटेजी के वीडियो मैं अपने इस चैनल पे अपलोड करने वाला हूँ, किस तरीके से तैयारी करना है ये सब चीज़ आपको प्रॉपर तरीके से गाइड करेंगे। तो मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट.